हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम HOME SCIENCE का जो इकाई 8 हमारे मूल्य जो है उसका पार्ट इक्कीस, इक्कीसवां पार्ट देखेंगे, जिसका नाम है दैनिक जीवन में नैतिकता, Ethics in Daily Life। मतलब हम अपने जीवन, दैनिक जीवन में किस तरह से रहें, ठीक है, उसके बारे में हमें पढ़ना है। तो पाठ का सार देखते हैं हम। पाठ का सार से हमें समझ आ जाएगी कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या चीज़ें दी हैं, ठीक है। उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देखेंगे। चलिए, नैतिक मूल्यों से अभिप्राय उन विशेष गुणों से है। नैतिक मूल्य से इसका मतलब यह है कि ऐसे गुण जिन्हें हम अपने जीवन में बचपन से ही सीखते हैं, जब हम छोटे रहते हैं तभी से सीखने लगते हैं, और बड़े से, जैसे इसमें एग्जाम्पल के तौर पर देखें हम तो बड़ों का आदर करना, सच बोलना, किसी को दुख नहीं पहुंचाना, इस तरह से चीज़ें हैं, ठीक है। आजकल नैतिक मूल्य लुप्त होते जा रहे हैं, मतलब खत्म होते जा रहे हैं, जिससे भ्रष्टाचार, हिंसा, चोरी जैसे अपराध बढ़ते जा रहे हैं। अपने समाज में इस प्रकार की घटनाओं को रोकने के लिए हमें इन मूल्यों का अनुसरण करना जरूरी है, मतलब इन मूल्यों को अपनाना जरूरी है। अगर हम इन चीज़ों को अपनाएँगे तो ये जो घटनाएँ हो रही हैं, भ्रष्टाचार, हिंसा, चोरी, सब कम हो जाएँगे। कोई भी व्यक्ति ये मूल्य सर्वप्रथम अपने परिवार से सीखता है, सबसे पहले जो है अपनी फैमिली से सीखता है। परिवार के सदस्यों के कुछ अधिकार होते हैं तथा कुछ कर्तव्य होते हैं। राइट्स अधिकार और कर्तव्य का मतलब जो हम हमारा ड्यूटी है वो ड्यूटी, जैसे अच्छी शिक्षा, अच्छा भोजन, अच्छा वातावरण, एनवायरनमेंट आपको मिलना आपका अधिकार है, तथा बड़ों की बात मानना, बड़ों की सेवा करना तथा बड़ों की बात मानना, बड़ों की सेवा करना, उनके कार्यों में उनका हाथ बढ़ाना आपका कर्तव्य है, मतलब आपका ड्यूटी है, आपका काम है। जब अधिकार तथा कर्तव्य एक साथ चलते हैं तभी समाज में चारों ओर शांति तथा सामंजस्य का वातावरण बनता है। जैसे हम जैसे व्यवहार की अपेक्षा दूसरे से करते हैं, ठीक है, मतलब हम चाहते हैं कि वो मेरे से इस तरह से अच्छे तरीके से बात करे, उसी तरह हमें भी सोचना चाहिए, हमें करना चाहिए सामने वाले के साथ उस तरह से व्यवहार, ठीक है। जैसे आप किसी का बुरा नहीं सोच रहे हो तो दूसरे वाला भी आपका बुरा नहीं सोचेगा। आप अगर किसी और का बुरा सोच रहे हो तो आपको सोचना चाहिए क्या पता वो आपका भी बुरा सोच रहा हो। अगर ऐसा करेंगे तो बात सही नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरे लोग हमारा सम्मान करें, इसके लिए महत्वपूर्ण है कि हम भी दूसरों का सम्मान करें। हमें कोई भी ऐसा अभद्र व्यवहार, अभद्र का मतलब बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए जिससे दूसरों को ठेस पहुँचे, है ना, बुरा लगे उन्हें। यदि हम कभी दूसरों के विचारों से सहमत ना हो तो इस बात को विनम्रतापूर्वक प्रकट करना चाहिए, है ना। चलिए, विनम्र मतलब एक कोमल दिल से, है ना। अपने विचारों को प्रकट करना हमारा अधिकार है, किंतु इन्हें आदर्श ढंग से प्रस्तुत करना हमारा कर्तव्य है। आदर्श का मतलब होता है आइडियल तरीके से, ठीक है, सही तरीके से समझ सकते हैं। हमारे समाज में छोटे व बड़े काम करने वाले सभी लोगों को अप-, आपने देखा होगा, धोबी, सब्जी बेचने वाला, दुकानदार, कोई भी अधिकारी, सभी अपनी आजीविका के लिए परिश्रम करते हैं। हमें हर कार्य की तथा कार्य करने वालों का आदर करना चाहिए, क्योंकि कोई भी कार्य जो ईमानदारी से किया जाए, कोई भी कार्य जो ईमानदारी से किया जाए वह छोटा नहीं होता। सभी कार्यों का एक समान आदर किया जाना चाहिए। दूसरों पर आश्रित रहने के बजाय ईमानदारी से मेहनत करने, है ना, अपनी जीवन जीविका स्वयं कमाना बेहतर होता है। जैसे हम किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं तो गलत बात है वो, ठीक है। अपने अपना काम करें हम, ठीक है, अपने आप पे ही डिपेंड रहें हम। अपने क्षेत्र में कार्य करते समय हमें बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उन परेशानियों से निपटने के लिए हमें अनुकूल तथा सकारात्मक प्रयत्न करना चाहिए, जिसे जीवन कौशल कहा जाता है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग हमारे बीच में से ही होते हैं जो आसानी से दूसरों का दिल जीत लेते हैं। किसी को यदि गुस्सा भी आ रहा है तो हंसा देते हैं। इस गुण को सहिष्णु गुण कहते हैं। क्या कहते हैं? सहिष्णु, जिससे ऐसे लोगों को भी अपना बनाया जा सकता है, ठीक है, जो आपसे भिन्न है। सहिष्णुता में आपसी मतभेदों का कोई स्थान नहीं करता रहता, ठीक है। इसके अलावा एक अन्य महत्वपूर्ण गुण है सकारात्मक दृष्टिकोण, मतलब पॉजिटिव वेव, मतलब सही सोचना, सही तरीके से देखना, गलत चीज़ है तो उसको इग्नोर करना, जो जीवन की सफलता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। सकारात्मक दृष्टिकोण से हम सफलता को भी सफलता में, असफलता को भी सफलता में बदल सकते हैं, क्योंकि इससे हिम्मत व हौसला आता है। अब इसके बाद पाठगत प्रश्न क्वेश्चन है, जो आपकी बुक में क्वेश्चन है, उसके आंसर आप खुद देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा वाला जो है, कुछ महत्वपूर्ण शिष्टाचार निम्नलिखित कॉलम क को ख से मिलाएं, तो क को ख से मिलाना है, ठीक है। जैसे पहला वाला किससे मिलेगा ये आपको बताना है, ठीक है। इसका आंसर मैं आपको शो कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए इसका आंसर है। उसके बाद तीसरा है यहाँ पर क्रॉस वर्ड एग्जाम में नहीं आता, ठीक है। चलिए उसके बाद पाठगत प्रश्न इक्कीस दशमलव दो है, क्या आपको लगता है कि केवल पिल्लों को देखने मात्र के लिए किसान द्वारा बच्चे से दस रुपए लेना सही था? अब यहाँ पर कोई स्टोरी होगी उसके बताना है, तो ये स्टोरी आपकी बुक में जो भी है वो आप पढ़ के यहाँ से इसका आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तीसरा हो गया, दूसरा क्वेश्चन इसका, ठीक है, आप यहाँ से इसका आंसर देख सकते हैं, आपकी बुक में है सारे आंसर आप देख सकते हैं। पाठगत प्रश्न इक्कीस दशमलव तीन है यहाँ पर, ये आप खुद करना है आपको, मैंने पार्ट का पार्ट समझा दिया कि आंसर है ये, किस तरह से लिखना आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये जो इक्कीस चैप्टर है आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है, बाईसवां चैप्टर भी आएगा, इसके बाद हम बाईसवां चैप्टर भी पढ़ेंगे। एक्टिविटी यहाँ पर है, हम अपने प्रियजनों के महत्व को नहीं समझते हैं, हम परिवार के विभिन्न सदस्यों द्वारा खुशहाल परिवार के संचालन तथा उनके द्वारा किए जाने वाले घरेलू कार्यों के मूल्य को समझ नहीं पाते। क्या आपने कभी सोचा है कि आपके माता पिता तथा भाई बहन आपके लिए क्या कुछ करते हैं? आइए एक गतिविधि करें और देखिए कि परिवार के सदस्य एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, क्या हम उसी रूप से प्रतिक्रिया करते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम, इसका आंसर यहाँ से देख लीजिए। उसके बाद पाठांत प्रश्न है यहाँ पर, जो आपने पढ़ा हुआ उसका आंसर देख लीजिए यहाँ पर, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है ये, दूसरे का आंसर देख लीजिए। तीसरा क्वेश्चन ये रहा, तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके लिख लीजिए। चौथे क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर, चौथे क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए। पांचवा क्वेश्चन है, पांचवे का आंसर देख लीजिए। छठा है, छठे का आंसर देख लीजिए। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है, सातवें क्वेश्चन का जो है आंसर यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद आठवां क्वेश्चन है, आठवें क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ से देख सकते हैं। नौवां क्वेश्चन है, नौवें क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर है, ठीक है। उसके बाद अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन, एक्स्ट्रा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके जो है लिख सकते हैं।
ठीक है, पहला वो हो गया। दूसरा क्वेश्चन है पारिवारिक जीवन में मूल्य क्या है, ठीक है, क और ख इसका पार्ट है, ग भी पार्ट है इसका, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर, दैनिक जीवन में आने वाली किन्हीं पाँच समस्याओं के बारे में बताना है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, पहला यहाँ लिखा हुआ है, उसके बाद दूसरा, तीसरा आप देख लीजिए यहाँ पर, चौथा और पांचवा है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन यहाँ से देख लीजिए आप, तीन पॉइंट है ये। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, पांचवें क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए। उसके बाद लास्ट जो है छठा क्वेश्चन है, छठे क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। मिलते हैं फिर अगला लास्ट बाईसवें चैप्टर में।